जय माँ। श्री औरोबिंदो आश्रम के बहुत पुराने सदस्य, स्वर्गीय उदार पिंटो को कौन नहीं जानता। श्री माँ के बहुत निकट थे उदारदा। आश्रम के कई विभागों की शुरुआत में उनका बड़ा हाथ था। उन्हीं का एक लघु संस्मरण पेश कर रहा हूँ। श्री माँ ने एक बार मुझसे कहा था, मैं हमेशा तुम्हारे साथ होऊँगी, निरंतर तुम्हारी देखभाल करती रहूँगी, मुझे बस तुम पुकारो। और यह भी कहा था कि लोग मुझे बहुता पुकारते ही नहीं हैं, मुझसे पर्याप्त मात्रा में मांगते ही नहीं हैं। यह ऐसी चीज थी जिसके बारे में मैं जानता ही नहीं था। इस विषय पर मैंने पहले कभी सोचा तक नहीं था। उन्होंने मुझसे कहा, मांगो मांगो, मांगते रहो, जो चाहो तुम मुझसे मांग सकते हो। तुम्हारा काम है मांग करना, मैं दूँ या न दूँ ये मेरा मामला है, लेकिन मांगने में कोई हर्ज नहीं है। मुझसे तुम कोई भी चीज मान सकते हो। तो उस दिन से मैंने माँ से मांगना शुरू कर दिया। मैं छोटी से छोटी चीज के लिए भी माँ से पूछने लगा। मुझे जो भी चाहिए होता मैं उसकी मांग कर लेता, भले वह नगण्य से नगण्य वस्तु क्यों न होती। अगर मैं सवेरे तीन बजे उठना चाहूं तो मैं माँ से ही कहता हूं, उनसे मांग करता हूं, माँ आप मुझे कल सवेरे तीन बजे उठा देंगी ना? मुझे कभी अलार्म घड़ी की जरूरत नहीं पड़ी। अपना यह वादा माँ बड़ी भव्यता के साथ निभाती चली आ रही है। वे हमेशा मेरे साथ होती है, मेरे बहुत बहुत करीब। और अगर कभी-कभी मैं इस अनुभव से जरा दूर हट जाऊँ तो मुझे उन्हें पुकारना पर होता है और तुरंत मुझे उनकी उपस्थिति का अनुभव होता है, बहुत प्रबल अनुभव होता है। तब तो यह बात एकदम सही है कि श्री माँ सब जानती है। यहाँ तक कि उन्हें यह भी ज़रूर पता था कि वे अगले साल 1973 में प्रयाण कर लेंगी। वे जानती थी कि भौतिक रूप से वे हमें छोड़ देंगी और सचमुच 17 नवंबर 1973 को उन्होंने प्रयाण कर दिया। और जानते हो इस तरह उन्होंने क्या किया? अब हमें उनके पास नहीं जाना होता है, बल्कि वे ही हमारे पास निरंतर आती रहती है।
श्री माँ ने मुझसे यह वादा किया था और मुझे पूरा विश्वास है कि उनकी यह प्रतिज्ञा हम सब पर, उनके हर एक बच्चे पर, हर एक जीव पर लागू होती है। श्री माँ।